इस वीडियो में हम एक पॉब्रम करें देखेंगे जिसके तुरू जितने भी और जो कॉंसेब्ट से हमने डिसक्रस किया है चैप्टर नबर वन में वह देख लेंगे हम के मैं पॉबिल्टी हमारे पास यहां से आजाएगी यह नॉमलाइशन हमने दिसक्रस की थी उसके बाद और श्रेंट अविशन एक्सपेटेशन वेल्यू कैसे फांड करते हो सारे कॉंसर पीसी एक पॉब्लम में डिसक्स हो जाएगे तो पाबलम है पार्टिकल ओफ मैसमें इस इन दस्टेट वेर एंड स्मॉल एर पोस्टिव रिल कॉंस्टेंट पहला काम है मारे पास एफांड करना विद नमारीशन कॉंस्टेंट है तो भी बाट है फुरवट पोटेंशन दर्टी फंशन भी आठ तो हमें पॉटेंशन दजी फाइंड आप करनी है चल्कूलिट एक्स एक्सपेर मोमेंटम एंड मोमेंटम स्कुर्प उसके बाद हम स्पैट फांड करेंगे यहां पर ह होता है या नहीं नहीं होता तो पहले टास्क मारे बास करना अंठावड़ याद होगा क्या करते हैं के साइस टारिक और सब्कार wanna प्षपेश्गरेरेट करते हैं और कि मारे पास होती है के तक हम इंटेक्रेट करेंगे तो इस पास है साहिस टैरिक हमारे पास है साही का तो इसमें चितने भी आपके पास इमिजडी पाइब में नहीं होंगे पार्ट जैसे है तो इसके साथ माइनस आजाएगा तो यह देखें एड़ल कॉंस्टेंट तो यह यह खूर यहां पर सांचेनी हुआ लेकिन आप यहां पर देख लें यहां पर माइनस यह पूरी ट्रॉम क्सां मल्टिपला हो रहा है तो इसमिलिफाई करना है और इस तरह से देखेंगे कि यह जो है यह तर्म कि मल्टिप्ला होगा इसकी साथ सेंबलब और तो यह हमारे पास यह कॉर्ट है कि यह हमारे पास बंगा और I पावर टू बंद गया मारे पास यह मारे पास यह मारे पास बन जाता है यह गॉजियन इंट्रिकल में आप पास जो एलफा है इस केस में वह है इस इकल टू टू एम आज और तो इसको साथ अगर आप इसको रखेंगे तो यह बन जाएगा मैस इन फिरिश्र कें फिरिड़ी दक मैद्य माइनस हेलफा एक्सक्वेर एक्स टीक तो प्रिवर्पष लेक्च्चर से आप इसको देख सकते हैं कि गॉर्जियन का जो रिजल्ट है वह है मारे पास एलफा और आपाए ओवर इल्फा होता है तो यह मारे पास आ गया पाया तो यहां से हम मैं निकालूंगा वैल्यू ओफ ए तो पाउर है वान ओवर फॉर तो नो मैंशन कॉंस्टेंट हमने फाइंड कर लिया अब सेकिंड टास्क के साथ कौन सा मारे पास पोटेंशल हो जिसके जिसके लिए यह शुटिंग रिक्वेजन जो है वो सैटिस्फाइब कर की दोनों साइट कंप्यूट करेंगे और देखेंगे कि कौन सी वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं तो एक यह है यहां पर टाइम डेरिवेटिव है यहां पर हमारे पास डबल पोजिशन डेरिवेटिव है तो लेफ्ट हैंड साइड में पहले कंप्यूट करूंगा तो इस ट्रम का अगरा पहले टाइम डेरिवेटिव लें तो यह वहार पास टाइम रख तैम यहां पर हमारे पास इसका डेरिवीटिव आएगा एक्स्पोनेंट का यह सारा ठीक होगा सिर्फ जहां पर हमारे पास है तो टी हमारे पास है यहां पर तो टाइए टी का डेरिवेटिव इसके साथ अधिकर माइनस एयोटा तो माइनस एयोटा यह तो यह आगया तो एक्स्पोनेंट एज इसकी पावर का यह टेरिवेटिव पाश्चल डेरिवेटिव है तो मानस एक यह उटाएगा आयोटा एच कट यह वाला आल मोनेच्ट अपर आपके पास यह तो हमारे पास हो गया लेट एकसप यहांप से यहाँ पे सिंद यहां चुहां जाएगा तो यह इसको तरसाथ सब्सक्राइब ही टर्म है ताब मैंने स्टेफिल यहipि Federal Park इस सदेब्गा итुई अब क्वे ज Works hunting полटाई पर 100 वाई तो यह फर्स्ट का डेरिविटिव इसके डेरिविटीव सेकेंड आगया मारे लिया को मारे लिया मैंने आपास होगा फर्स एजी इस आजाएगा एक्स और सेकेंड का डेरिविटिव आएगा मेरे पास आगी और एक एक्स यह वाला मुझूद है और इसका डेरिविटी लोगे तो यह तो यह रहा मेरे पास डबल डेरिविटीव इसको आप थोड़ा थोड़ा सब्सक्राइब करना चाहें कि मैंने यहां पर आगया वन मैनस टू एम एक स्कुएर और एच कर तो अब मैंने इन दोनों की दोनों साइड जो मैंने कंप्यूट कर ली हैं तो मैं इनको एक्वेट करूंगा लेफ्ट हैंड साइड पर यह आ जाएगा ठीक हैं वी साही के साथ तो मैंने यहां पर को मैंने स्रिफ प्रैकिट में शो किया है ताकि यह हमारे पास एक स्लाइड में यह आ सके पूरी को जन एक लाइन में तो यह है मेरे पास ही वाइटम आयोटा का स्कुएर हो जाएगा साथ आगा एक साथ यह एक्स्पोनेट तो लेफ्ट हैंड साइड आप यहां पर देख स्वाइब के थिए था यह वाला तर यह आप अपर देख लेह यह और आप यह और यह और पावर माइनस सेमें यह रह्यएंट सेम है कि यहां पर मुझे होता है यहां से जाता रहेगा और यहां से हमारे पास मैंने आपको इसको सिंप्लिफाइब करने के बाद आप देखें इस इकल टो एसका टे इंटु दिस टर्म प्लस वी रह जाएगा और यहां से हम अगर इसको रेंज कर लें और सॉल्फ करें के लिए तो वी की वैल्यू यह आजाएगी वी इस एकल टू टू एम ए स्कोईर एक स्कोईर तो यह रहा मेरे पास सेकिंड पार्ट जिसमें मैंने शुटिंग रिकोइन की मतलब से गिवन वे फंशन के लिए पोटेंशल फाइंड किया यह वह पोटेंशल है इसके लिए के आप उस वे फंशन के लिए के लिए जो पॉसिबल पोटेंशल है वह फाइंड आउट कर सकते हैं तो इस पोटेंशल के साथ वह फंशन शुटिंग रिकोईन को होल्ड करेगा नेक्स एक्सरसाइज है हमारे पास उस्की का पार्ट है के फंशन के हमने कुछ एक्सपेटेशन में वर्यू फाइंड आवर करनी है आप उसे और दिर्माहन सेंडविश्ट करते हैं और फिर आप उसको को इन्टीगेरेट करें व्रौट स्पेस तो में देखा था उसका या था इसका अगर आप सबस्क्राइब करना तो हमारे पास आता है इसमयारे पास कोई डैरिवेटिव नहीं है तो इसमें यहां पर पहले मल्टिप्लाइब कर दिये साइस्टारिक साइब तो फिर साथ एक सकती है लेकिन जब आपके पास डेरिवेटिव इन्वाल्व होगा पेटर में तो फिर आप यह काम नहीं कर सकते हैं आपको अलग-अर्डर में रखना होगा साइस टारी का पीछ रखेंगे साइब को आगे रखेंगे तो यहां पर हमारे पास एक सागें कि दिन मांद में और साथ मारे पास यहां पर एक्स हैं और यह पता है कि यह बारपास जिरो होगा लगा तकर आपके पास कभी भी कर ले ऐखोड इन्टीगाइशन का लिमिट है माय पास इंटीगरेशन जो लिमेट है वो से मिट्रिक है कि तदा माइनस में है उतना ही आपके पास प्लस में और जो इन्टीग्रेंट है वह और फंचन का मतलब यह था कि आप अगर एक्स की जगहाँ पर यहां पर माइनिस के साथ तो यह गोड़ करें तो यह बन जैगा लेकिन यहां पर माइनस आ जागा इसके साथ मानेस एक्स तो यह सेम इंटेगर बिद माइनस तो यह और फंशन है और फंशन की अगर समिटिंग लिमेट्स पर इंटिगेशन ली जाए तो यह जिरू आता है तो यह जिरू है इसको करने कोई जुरुवत नहीं है इसको आप करेंगे तो बाइपार्ट करेंगे तो आपको नजर आ जाए कि यह एक वल्टू सब्सक्राइक सब्सक्राइक अपक्षू करते हैं मवाइन पास ओप्रेटर अपर वाले वीडियो वीडियो से कि हमारे पास है तो वहां से मैं पता है कि यह होगा वान वर टू स्क्वेर रूट पाए और एल्फा क्यूब होता है तो इसको आप थोड़ा सिंप्लिफाइब कर लें और सिंप्लिफाइब करने के बाद आप देखा था कि आपके पास हमने डिफाइन किया था बेसिकली कि अगर आप हम एक्सट्रेट्शन हां आरपास मेंने इसको आधिक्साहय को लिए मां मैंने दिसक्रेइब करता रहा था वादे चलिन में हमारे पास जैसे ब्द message मैंने इसको शो किया है पहले तो मैं करता रहा था कि यह करेंगे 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 यहां पर करता है यहां पर हमारे पास डेरिविटिव आ गया तो यह सब्सक्राइब सब्सक्राइब करता है तो हमने प्रीविटिव स्लाइड पर डबल डेरिविटिव साय कंप्यूट किया है वह है यह मारे पास है डबल डेरिविटिव साय यह ठीक है तो इसकी वैल्यू हम पूट कर देंगे यहां पर है तो डबल डेरिविटिव और साय की वैल्यू यहां पर मैंने पूट कर दी वह क्या है माइनस टू एम में एक स्कूर वाइच कट और यहाद रहे हमारे पास यह जो टर्म है यह वाली यह के साथ यह साथ है ठीक है तो यह हमारे पास आगया तो साइस्टारिक साय और में य यह पकर आप इसे टम बाइटम में येश्ट गरे अंसलिक कर सकते हैं सायिस टारिक मर्क के साथ साथ इस साог्द ऐस्टारिक साथ तो यह मेरे पास can ऑढाट यहत गर मैंने है को मत तुममली लिया तो यह मेरे पास टुमें राग्या तो यह आप देखिए यह कि यह हमारे पास है कि साइ स्कू эп माटडिलो की इंटिकरीक इरद फराइस त्वेश्व में पतें में चिंदिशन के त्रूब यह और आप साइक को के लिए को को इंटिगेर करेंगे तो यह वाहन आए पास किया चीद है यह एक इस स्कूर इक स्कूर स्कूर डिएक्स पेस्टेशन की वेल्ई अपूर यह वह यह यह है तो हम यह यूज करते वह यहां पर पूट कर देंगे तो वान इसकी जगाह पर आ गया दू म म आ एम और एक्सक्वेर की एक्सक्टेशन वैलु आ गई एच्कट और फॉर एम तो आप इसको थुब्सक्राइब है में से कैंसल आऔर हो जाएगा सिंपलिफाय करने के बाद आप देखेंगे मोमेंटम स्कूर की जो वैल्यू है यह एए क तो हमने के एट सिब्सक्राइश का ली एक्स के ईकि उट्री की मोमेंटम की आप तो दी पार्ट हमारे पास कि हमने राप यह फाइंड आउट करनी है और देखना है कि मोमेंटम और पॉजिशन जो है वह अंसरीटी रेशन होल्ड करते हैं यह नहीं करते हैं तो स्टेट आविएशन हमें प्रिवेस नॉलिग से में पता है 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 जो हमने डिसक 있다 कि है वा लीक्टर में सिग्मा एक ज्वाइशन ने दिकार दोते हैं स्टेटेश्ट है मानस एक्सपेटेश्ट वیलू का स्कूर थे वैल्यू और पास है एचकाट ओवर 4 एम मेरे पास आज गया एचकाट ओर 4 एम आभर आब बात करें मोमेंटम की मि मोमे अब हमने इन दोनों को मल्टिप्लाइ करना है तो मल्टिप्लाइब आप करें यह एच कट फोर एम स्क्वेर रूट यह आगिया स्क्वेर रूट एम एच कट यह हमारे पास आगी तो इन दोनों का आप एम एम से कैंसल हो जाएगा और एच कट स्क्वेर बन जाएगा और फोर बन जाएगा तो यह बनता है एच कट वर टू तो बिल्कुल हमने जो लोइस्ट है अंसेटिट रिलेशन में वैल्यू वह हमने फाइंड आउट कर लिए एक्वालेटी एच कट वाट हो है तो हम थर्ड चैप्टर में जाके देखे कि यह जो बेसिक लिए हमने जो है एच कट वर टू इसकेस में हमारे पास जो हमने फाइंड आउट कर लिया तो यह तकरीब हमें पूरे चैप्टर का और वह देता है कि आपने फेफ फंशन के नॉर्मलाइशन कैसे करनी है नॉर्मलाइजबल कैसे करना तो वह फंशन नॉर हो जाएगा हमने यहां पर एक्सपेटेश वेल फाइंड आउट की है और एक बेसिकली जो नहीं चीज़ की है जो प्रिवेस एक्साइज में नहीं थी वह यह अंसर्टी रिलेशन देखा है कि वह होता है या नहीं होता है तो इसके एक और एक्सेसाइज है जो मैं चाहा क्य से हम देखेंगे कि हमारे पास चैप्टर नंबर टू है चैप्टर नंबर टू हमें अभी तो हमने वेब फंशन पहले से किवन है और हमने उससे हम जो कुई डैनेमिकल कॉंटिटीस फाइंड आउट कि है एक्सपेटेशन में लोग फाइंड आउट की है तो उसमें हम चैपको मिले का देखेंगे अ झाल झाल